दोस्तों, आज मैं आपको mobile notification panel सेटिंग की एक ऐसी सीक्रेट सेटिंग के बारे में बताऊंगा जो आप में से कई सारे मोबाइल यूजर को नहीं पता होगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आप एक एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं तो आपके मोबाइल में notification panel तो होगा ही। इसमें कौन-कौन सी सेटिंग छुपी हुई है वो आपको पता होना चाहिए। तो अगर आपको जानना है तो यार इस video को एक प्यारा सा लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकॉन को ऑन करो और एक कमेंट कर दो यार, नाइस video, एक कमेंट जरूर कीजिए। तो चलिए video शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैंने अपने मोबाइल में notification panel को ओपन किया, यहाँ पर टॉर्च है, टॉर्च को मैंने ऑन किया, टॉर्च ऑन हो गई। इसी तरह से यहाँ पर कई सारे फीचर्स दिए जाते हैं notification panel में जिससे हम एक्सेस कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। मोबाइल डाटा ऑन करना हो, वाईफाई ऑन ऑफ करना हो, कई सारे यहाँ पे ऑप्शन दिए जाते हैं। लेकिन दोस्तों आपके फोन में एक फीचर नहीं होगा notification panel में। आप notification panel में कोई भी एप्लीकेशन सेट नहीं कर पाएंगे, आपके फोन में ये सेटिंग नहीं होगी। लेकिन ये सेटिंग मेरे फोन में है और मैंने ऑन कर रखी है। मैं notification panel से ही व्हाट्सएप को ओपन कर सकता हूं। आप देख सकते हैं notification panel को मैंने ओपन किया, यहाँ पर व्हाट्सएप लिखा हुआ है और मैंने व्हाट्सएप को ओपन कर लिया notification panel से। तो ये सेटिंग आप अपने फोन में कर सकते हैं, कोई भी एप्लीकेशन आप सेट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं यूट्यूब को ओपन करता हूँ तो आप देखेंगे यूट्यूब एप्लीकेशन भी यहाँ पर ओपन हो गया है बहुत ही आसानी से। तो इस तरह से दोस्तों आप मोबाइल के notification panel में सिर्फ एक सेटिंग करेंगे तो आप अपने मोबाइल के एप्लीकेशन को सेट कर पाएंगे notification panel में, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो अगर आप ये सेटिंग अपने फोन में करना चाहते हैं तो आपको अपने फोन में पहले एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। इस एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, यहाँ पर आपको यस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा मल्टीपल टाइल्स, आप देख सकते हैं। आपको यहाँ पर सेलेक्ट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने छह ऑप्शन आ जाएंगे। आप मोबाइल के notification panel में छह एप्लीकेशन को सेट कर सकते हैं। तो सेट कैसे करेंगे, अब यहाँ पर हम ऐप वन पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर सेलेक्ट पर, तो मोबाइल की सभी एप्लीकेशन आ जाएगी। अब जो भी एप्लीकेशन आपको ऐड करना है उस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। कोई ऐड शो होगी तो ऐड को आपको इस तरह से कट कर देना है। फ्री एप्लीकेशन है तो आपको यहाँ पर कुछ ऐड देखने के लिए मिल जाएगी। तो यहाँ से हम ऐड को कट कर देते हैं। आप देख सकते हैं व्हाट्सअप यहाँ पर आ चुका है, लेकिन अभी notification panel में व्हाट्सअप नहीं आया है। तो यहाँ पर कैसे सेट करेंगे, notification panel को ओपन करना है। यहाँ पर एक पेंसिल का आइकॉन है, हो सकता है आपके फोन में यहाँ पर नीचे हो या थ्री डॉट हो, डबल डॉट हो, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ नीचे के साइड में हिडन फीचर्स आ जाएंगे, ऊपर नहीं नीचे के साइड में। अब इस तरह से आपको यहाँ पर स्वाइप करना है तो आप देख सकते हैं ऐप वन, ऐप टू सभी यहाँ पर ऑप्शन आ चुके हैं जो एप्लीकेशन हमने डाउनलोड की है। तो हमने यहाँ पर क्या किया है, ऐप वन पर एप्लीकेशन को सेट किया है। तो आपको यहाँ पर ऐप वन पर लॉन्ग प्रेस करना है, इस तरह से दबाना है और ऊपर उठा के यहाँ पर उसको लेकर आ जाना है ऊपर वाली साइड में। ये ऐड हो चुका है, बस आपको यहाँ पर डन करके बैक आ जाना है। तो आप देखेंगे मेरे मोबाइल के notification panel में व्हाट्सअप सेट हो चुका है। तो इस तरह से आप छह एप्लीकेशन मोबाइल के notification panel में सेट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो है ना दोस्तों कमाल की सेटिंग, तो इस पर तो एक लाइक बनता है यार।
अगर आपको यहाँ से इसे हटाना है दोबारा से तो आपको क्या करना है, वापस से पेंसिल के आइकॉन पर क्लिक करना है, इस पर लॉन्ग प्रेस करके इसे नीचे के साइड लेकर आ जाना है। तो ये नीचे के साइड में आ जाएगा और ऊपर से व्हाट्सअप हट जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं अगली video में। THANK YOU.